Next question. Uh, question says in the adjoining figure are shown three capacitors C1, C2, C3 joined to a battery. Uh, सवाल है कि the correct condition will be और uh, हमें दिया हुआ है symbols have their usual meaning. अब हमें यहाँ पे कमेंट करना है Q1, Q2, Q3, uh, कौन बराबर कौन ज़्यादा कौन कम उस पर, या फिर V1, V2, V3 इन दोनों के ऊपर कॉम्बिनेशन में हमें कमेंट करना है। सवाल आसान है, बेसिस क्लियर होने चाहिए। तो सबसे पहले तो ये है कि यहाँ से जो ये पोटेंशियल V है और मान लीजिए इसके अक्रॉस इसके ऊपर चार्ज Q1 है और इसका पोटेंशियल V1 है, इसके ऊपर चार्ज Q2 है और पोटेंशियल V2 है, और इसके ऊपर चार्ज आपका मान लीजिए Q3 है और पोटेंशियल इसका V3 है। नाउ इस केस में हम ऐसी बात करते हैं कि जिस प्रकार हमने करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ा है कि जैसे जितना करंट यहाँ से जाएगा, ये जो करंट जाएगा वही यहाँ पे I1 I2 में जाके डिवाइड हो जाएगा, तो टोटल करंट इसका और इन दोनों का बराबर होएगा। सेम चीज़ हम चार्ज के बारे में कहते हैं कि जितना करंट ये है Q1 उसकी वैल्यू इन दोनों के बराबर होएगी, सो Q2 प्लस Q3, तो यानी कि आपका Q1 जो है वो Q2 और Q3 के सम के बराबर होएगा, तो जितना चार्ज इसके ऊपर है वो इन दोनों को मिला के वो चार्ज होएगा। सेकेंड चीज़ जो है पोटेंशियल की बात करते हैं, ये टोटल पोटेंशियल यहाँ पे V है, इसके अक्रॉस कुछ V1 है, V2 है, V3 है। अब क्योंकि ये दोनों पैरेलल में लगे हुए हैं तो पहली बात तो हम ये कह सकते हैं कि V2 will be equal to V3, इसके ऊपर जितना पोटेंशियल इसके ऊपर भी उतना ही पोटेंशियल होएगा। सेकेंड चीज़ इसका प्लस इन इसका सम जो है V1 प्लस V2 और, अ, V1 प्लस V3, इन दोनों का सम या तो इसका या फिर इसका सम V के बराबर होएगा। सो, uh, V2 V3 बराबर हो गए, V1 plus V2 is equal to V या V1 plus V3 equal to V। So इस बेसिस पे हम कह सकते हैं कि आपका option number C Q1 is equal to Q1 plus Q2 and, uh, uh, V, uh, uh, V1 plus V2 equal to V would be the right option.